नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं Aadesh Puri. सुपर-30 जो कि बिहार की पहचान थी, आपको बता दें कि सुपर-30 की शुरुआत 2002 में हुई थी। बिहार के पूर्व डीजीपी अभयानंद और आनंद कुमार इनके द्वारा शुरू की गई और देखते ही देखते ये ऐसी संस्था बन गई जिसमें शत प्रतिशत जो पास करने की है वो गारंटी दी जाती थी। 30 के तीसों कैंडिडेट आईआईटी जैसे महत्वपूर्ण एग्जाम में सेलेक्ट होते थे। आपको बताएं कि बाद में अभयानंद और आनंद कुमार की राहें अलग-अलग हो गई, लेकिन बावजूद दोनों ने सुपर-30 के कॉन्सेप्ट पर बहुत सारे बैच चलाए और लगातार सफलता मिलती रही। लेकिन सुपर-30 जो है मेनली आनंद कुमार के नाम पे ही आगे चलता रहा। फिल्म भी बना, ऋतिक रोशन ने सुपर-30 नाम से फिल्म बनाया, फिल्म भी काफ़ी चला। लेकिन आपको बताएं कि इस बार अभी रिजल्ट कल ही घोषित किया गया आईआईटी का फाइनल, लेकिन सुपर-30 से एक भी कैंडिडेट पास नहीं हुए। कारण ये रहा कि कोरोना को देखते हुए 2020 में सुपर-30 की क्लास नहीं चल पाई थी, जिसके कारण कोई भी, वो जब क्लास ही नहीं चला तो कोई भी उनके द्वारा ट्रेनिंग दिया गया, पढ़ाया गया, जो कैंडिडेट है वो परीक्षा में शामिल नहीं हुआ और रिजल्ट नहीं हुआ। आपको हम पूरा खबर विस्तार में बताते हैं। आपको बता दें कि सुपर-30 का कोई भी छात्र इस बार आईआईटी और एनआईटी में नहीं होगा। उसके संस्थापक रहे पूर्व डीजीपी अभयानंद और गणितज्ञ आनंद कुमार दोनों ने सुपर-30 बैच पिछले साल संचालित नहीं किए थे। आपको बता दें आ, कि ऋतिक रोशन ने फिल्म बनाई थी सुपर-30 के नाम पर, जो कि आनंद कुमार पर बेस्ड था, और पिछले दो साल से ये आनंद कुमार जो है वो सुपर-30 के बैच नहीं चला रहे हैं। आ, वही पूर्व डीजीपी पिछले साल खुद को अभयानंद सुपर-30 से अलग कर लिए। सुपर-30 की स्थापना 2002 में की गई थी और बाद के वर्षों में आनंद कुमार और अभयानंद दोनों अलग-अलग हो गए। आनंद कुमार ने बताया कि कोरोना संक्रमण के कारण बैच नहीं बन पाया, जितने भी बच्चे संपर्क में आए उन्हें ऑनलाइन पढ़ाने का प्रयास किया। मार्च 2022 में फिर नए सिरे से बैच प्रारंभ किया जाएगा। वही पूर्व डीजीपी ने बताया कि अभयानंद सुपर-30 के बंद होने के कारण भी वो विभिन्न सेंटरों को मेंटरशिप दे रहे हैं। रहमानी सुपर-30, मगध सुपर-30 सहित बाईस से अधिक सीएसआर यानी कि कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत संचालित सेंटर को मेंटरशिप दे रहे हैं। इन सेंटरों से इस बार भी 300 से अधिक बच्चे जेईई एडवांस में सफल हुए हैं। आपको बता दें कि सीएसआर के तहत देश में चलाए जा रहे 21 सेंटरों में जेईई एडवांस में सफलता की दर पिछले साल की तुलना में बढ़ी है। 2019-20 में 621 छात्र जेईई एडवांस में शामिल हुए, जिनमें 302 सफल हुए। सफलता की दर अड़तालीस दशमलव छः फीसदी थी। वहीं 2020-21 में पाँच सौ निन्यानवे अभ्यर्थी एडवांस में शामिल हुए हैं, जिनमें तीन सफल हुए हैं। इस बार सफलता की दर अंठावन चौवन दशमलव आठ फीसदी है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड द्वारा पटना में सीएसआर के तहत संचालित सेंटर में पिछले साल 14 छात्र एडवांस में शामिल हुए थे, जिनमें चार ने क्वालिफाई किया। इस बार इस सेंटर से कोई भी बच्चा जेई में शामिल नहीं हुआ था। वही आपको बताएं कि पटना स्थित सुपर-30 की तर्ज पर ऑयल इंडिया लिमिटेड द्वारा सीएसआर के तहत अभयानंद की मेंटरशिप में जोधपुर में खोले गए सेंटर का रिजल्ट इस बार देश में शीर्ष पर रहा। जेई एडवांस में 30 बच्चे शामिल हुए, इनमें से 29 ने क्वालिफाई किया। पिछले साल 30 में से 28 क्वालिफाई हुए। गेल द्वारा कानपुर में चलाए जा रहे सेंटर में निन्यानवे बच्चे एडवांस में शामिल हुए, जिनमें 79 क्वालिफाई किए। पिछले साल इस सेंटर से अंठानवे बच्चे एडवांस में शामिल हुए थे और अड़सठ क्वालिफाई हुए थे। आपको बता दें कि जो ये सुपर-30 है, ये कॉन्सेप्ट सबसे पहले बिहार में आनंद कुमार और डीजीपी अभयानंद के द्वारा लाया गया 2002 में। वैसे छात्र जो कि आर्थिक दृष्टि से कमज़ोर हैं लेकिन प्रतिभावान हैं और देश के सर्वोच्च इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन चाहते हैं, आईआईटी में एडमिशन चाहते हैं, उनके लिए निःशुल्क ये व्यवस्था की गई और परफॉर्मेंस रिपोर्ट रिपोर्ट जो है वो इतना अच्छा रहा कि 30 के 30 कैंडिडेट सेलेक्ट होते रहे। काफ़ी लंबे समय तक ये प्रोसेस चलते रहा। हालांकि बाद में आनंद कुमार और अभयानंद दोनों अपने अपने राह पकड़ लिए, दोनों अलग हो गए। उसके बाद सुपर-30 का संचालन आनंद कुमार के द्वारा किया जाता रहा और सफलता जो है लगभग बनी रही। सुपर-30 में 30 के 30 या फिर 28-29 कैंडिडेट हर एक साल आईआईटी में प्रवेश पा लेते थे। वही बताएं कि सीएसआर यानी कि कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है उसके तहत देश भर में 21 सेंटर चल रहे हैं, जहां पर मेंटरशिप का काम बिहार के पूर्व डीजीपी अभयानंद के द्वारा किया जाता है और इनका मेंटरशिप ऐसा लेवल का है जो कि आईआईटी में आ, के प्रश्नों को क्रैक करने में काफ़ी सहायक होता है। और यही कारण है कि देश के अलग-अलग सेंटरों पर अभयानंद के द्वारा ऑनलाइन या फिर जाकर वहां पर मेंटरशिप दिया जाता है और छात्र जो है इससे काफ़ी लाभान्वित होते हैं। और वैसे कैंडिडेट जो कि आर्थिक, जिनकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर है या फिर जिनको मौका नहीं मिल पाता है, उनको काफ़ी सहायता मिलती है इन सुपर-30 के माध्यम से आईआईटी में प्रवेश पाने का। तो आपको बता दें कि आनंद कुमार और अभयानंद सुपर-30 से इस बार एक भी कैंडिडेट सफल नहीं हो पाया है। कारण ये रहा कि ये बैच नहीं चला कोरोना के कारण, 2020 में बैच ही नहीं बन पाया, जिसके कारण छात्रों को न पढ़ाया गया और न ही उनके तरफ से वो एग्जाम दिए, जिस कारण से ये इस साल एक भी रिजल्ट नहीं रहा। लेकिन आनंद कुमार के अनुसार अगले साल मार्च से फिर नया बैच बनाया जाएगा और संभावना है कि 2023 में फिर से सुपर-30 अपने पूरे स्वभाव पर रहेगा और जितने भी कैंडिडेट शामिल होंगे वो सारे के सारे सफल होंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।